नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आप चैनल ssc exam warrior में। दोस्तों, SSC GD CONSTABLE की waiting list को लेकर और SSC GD की भर्ती प्रक्रिया को लेकर एक PMO नोटिस है जो आप लोगों का देखिए सभी एसएससी रेलवे की एग्ज़ाम को लेकर है। इसके अंदर SSC GD की भी बात कही गई है। तो ये PMO OFFICE की तरफ से आया है और major issue raise in the mass petition received in PMO office. तो जैसा कि आप सभी को पता है, ट्विटर कैंपेन चलाया गया था एसएससी और रेलवे के एग्ज़ाम को लेकर, जिसके लिए बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने पिटीशन लगाई थी PMO OFFICE में। तो ये स्टेट्स हैं कि कौन-कौन से स्टेट से कितनी ग्रीवेंस प्राप्त हुई थी, आप लोग देख सकते हैं। बिहार से देख सकते हैं, यहाँ पर 2605 पिटीशन प्राप्त हुई थी 26 फरवरी को, 27 को जो है छब्बीस बासठ एप्लीकेशन मिली थी। इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं दिल्ली से कितनी हुई थी, हरियाणा से कितनी पिटीशन फाइल हुई थी, और यहाँ पर उत्तर प्रदेश से देख सकते हैं सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन जो फाइल हुई थी वो उत्तर प्रदेश से फाइल हुई थी, तो उसकी भी आप लोग संख्या देख सकते हैं उत्तर प्रदेश से कितनी एप्लीकेशन फाइल हुई थी। इसी तरीके से यहाँ पर उत्तर प्रदेश का पूरा ऑप्शन है। आफ्टर that बात करें कि आप लोग की इन पिटीशंस को लेकर कि अभी आप लोग की क्या बात चल रही है आप लोग के SSC GD की भर्ती प्रक्रिया की waiting list को लेकर। जैसे कि इस पूरे लेटर को मैंने अलग से वीडियो में डिस्कस किया है, ये SSC GD की waiting list को लेकर मैं वीडियोस बता रहा हूँ आप सभी को, जो एस्पिरेंट्स SSC GD की waiting list का इंतजार कर रहे हैं तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है ये लेटर। यहाँ पर आप लोगों की कुछ बातें कही गई है कि क्या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से क्या-क्या डिमांड रखी गई थी एस्पिरेंट्स के द्वारा इस ग्रीवेंस के अंदर। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए कि 2017 में एग्ज़ाम हुआ था एस्पिरेंट्स का, 2020 में ज्वाइनिंग हुई थी। इसको लेकर सबसे पहला पॉइंट रखा गया था कि इतना डिले क्यों हो रहा है भर्ती प्रक्रिया में। 2018 में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया था, अभी एस सी जी एल की बात है, इसका रिजल्ट आउट हो चुका है। 2019 में एग्ज़ाम जो है अंडर प्रोसेस हैं, 2019 के जो एग्ज़ाम है अभी तक चल रहे हैं। 2020 के एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है 2021 के अंदर। और आफ्टर that नीचे आएँगे तो नीचे आप लोग की SSC GD की बात कर लेते हैं कि SSC GD में क्या चल रहा है। तो यहाँ पर सेकंड नंबर पॉइंट में आप लोग का क्लियर मेंशन किया गया है कि क्या एप्लीकेशन थी और किस पॉइंट को लेकर ये बात कही गई है। तो यहाँ पर waiting list को लेकर बात कही गई है। सेकंड नंबर पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, क्लियरली मेंशन है waiting list को लेकर। इसमें waiting list को लेकर कहा गया है कि waiting list जारी नहीं करता है एसएससी, जैसे कि SSC GD exam के लिए तो waiting list जारी हो, SSC MTS, CHSL, CGL, steno और सीपीओ और सी जीडी के एग्जाम एसएससी कंडक्ट कराता है, इनकी waiting list नहीं आती है, तो waiting list जारी करे एसएससी, और ये PMO OFFICE में मांग रखी गई है। इसके बाद देखिए एसएससी एग्ज़ाम जो है should be complete in year, तो एक साल के अंदर अंदर SSC GD के एग्ज़ाम कंप्लीट कराए जाएँ। जैसे 2018 में जीडी की वैकेंसी आई थी और 2021 में जाकर ज्वाइनिंग हुई है कैंडिडेट्स की। काफ़ी डिले हो जाता है 3 साल का, और जिसमें एज भी आउट हो जाती है एस्पिरेंट्स की, और ऊपर से नोटिफिकेशन भी साल दर साल नहीं आते हैं, दो दो तीन तीन साल में नोटिफिकेशन आते हैं।
और यहाँ पर बताया गया है कि SSC examination from the notification to final result. तो यहाँ डिक्लेयर किया जाए, जब नोटिफिकेशन आए SSC GD का या फिर एसएससी के किसी भी एग्जाम का, तो उसमें क्लियरली मेंशन हो कि एग्जाम कब होना है, फाइनल रिजल्ट कब अनाउंस होना है। ये कंप्लीट कैलेंडर जो है नोटिफिकेशन के टाइम पे ही डाल दिया जाए। आगे बात करें तो आप लोग की जो है इसके अंदर रैंक लिस्ट की बात की गई है, रैंक लिस्ट बताई जाए और प्रेफरेंस दी जाए, जोन प्रेफरेंस जो है डालने की प्रेफरेंस दी जाए कैंडिडेट्स को। जैसा कि अभी आप लोगों को प्रेफरेंस इसमें शुरुआत में दी जाती है और इसके बाद भी एक प्रेफरेंस दी जाए कैंडिडेट्स जो है अपनी प्रेफरेंस चेंज कर सकें, इसका एक मौका दिया जाए कैंडिडेट्स को। और यहाँ पर देखिए कोविड नाइन्टीन को लेकर जो है डिले हुआ था, उसकी बात भी यहाँ पर कही गई है। और ये सब बातें यहाँ पर बताई गई हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो waiting list को लेकर है कि PMO OFFICE तक बात चली गई है कि waiting list जो है जारी हो एस्पिरेंट्स की, SSC GD के एस्पिरेंट्स की waiting list जारी हो। इसको लेकर यहाँ पर बात पहुँच चुकी है PMO OFFICE के अंदर। अभी देखिए दोस्तों, आप लोग की जो 2018 की भर्ती प्रक्रिया है, इसमें तो आप लोगों की कोई waiting list आप लोग की अभी तक जारी नहीं की गई है। अगर waiting list जारी भी होती है तो आप लोग की waiting list जारी होगी जब आप लोग की ट्रेनिंग में पहले चेक किया जाएगा। पहले अभी देखिए आप लोग की ज्वाइनिंग चल रही है, जैसा कि अभी बात करें ज्वाइनिंग को लेकर तो आप लोग की बीएसएफ की ज्वाइनिंग एक अप्रैल से शुरू हो चुकी है। सीआरपीएफ की ज्वाइनिंग सबसे पहले स्टार्ट हुई थी। इसके बाद आप लोग की असम राइफल्स की ज्वाइनिंग भी एक अप्रैल से शुरू हो गई है। बीस अप्रैल से आप लोग की एसएसबी वाले कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग शुरू हो जाएगी। इसके बाद सीआईएसएफ वाले कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग शुरू हो जाएगी। इसके बाद आप लोग की एसएसएफ और एनआईए वालों की ज्वाइनिंग होगी। अभी आप लोग की ज्वाइनिंग भी कंप्लीट नहीं हुई है तो waiting list का तो सवाल होता ही नहीं है कि आप लोग की अभी तक यही नहीं पता है कि कितनी लिस्ट आप लोग की एम्प्टी बचती हैं, कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स ज्वाइन नहीं करते हैं तो उनकी सीटें खाली रह जाती हैं, तो उनको फिल किया जाना चाहिए। दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह की भर्ती प्रक्रिया की बात करें तो उसमें भी इस तरीके का मुकदमा सामने आया। 2015 भर्ती प्रक्रिया की बात करें तो उस समय भी इस तरीके का मामला सामने आया था कि waiting list जारी हो, लेकिन कोई waiting list जारी नहीं हुई। कोर्ट केस, लंबा कोर्ट केस चलता रहा और इसके ऊपर कोई भी जो है सवाल पैदा नहीं हुए। लेकिन अब ये बात जो है S S C M T S, C H S L, C G L, steno और सी पी ओ और सी जी डी सभी के एग्जाम को लेकर PMO OFFICE में डाल दी गई है। तो अब शायद हो सकता है कि एसएससी भी अपनी waiting list जारी करे एग्ज़ाम को लेकर। इस बार की जो 2021 की भर्ती प्रक्रिया है उसमें थोड़ा बहुत डिले हो रहा है, तो शायद हो सकता है इसी नोटिस के कारण थोड़ा बहुत डिले हो रहा हो भर्ती प्रक्रिया में, क्योंकि एसएससी जो PMO OFFICE से अगर कोई लेटर आता है तो उसको फॉलो करना पड़ेगा एसएससी को। यहाँ पर एसएससी को जो अब अपने नोटिफिकेशन के अंदर क्लियरली मेंशन करना हो कि अपना फाइनल रिजल्ट कब देने वाली है, एग्जाम कब लेने वाली है, waiting list जो है जारी करने करेगी या नहीं करेगी, ये सब बातें एसएससी को मेंशन करनी होंगी। SSC GD की भर्ती प्रक्रिया 2018 की जो भर्ती प्रक्रिया है, इसमें देखिए आप लोग की लिस्ट जारी हो सकती है, किस किस एस्पिरेंट्स की लिस्ट जारी हो सकती है। सबसे पहले देखिए आप लोग की जो ईएसएम की वैकेंसीज है वो आप लोग की एम्प्टी हैं, तो ईएसएम की वैकेंसीज की जो है लिस्ट जारी हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, वो आप लोग का हक है। देखिए waiting list को लेकर अभी बात क्लियर नहीं है कि waiting list जारी होगी या नहीं होगी, लेकिन ईएसएम के जो एस्पिरेंट्स की जो सीटें हैं वो फिल की जानी चाहिए।
तो ईएसएम की सीटों को जो है जनरल कोटा में डालकर फिल किया जाना चाहिए, जो नोटिफिकेशन में पहले ही मेंशन किया गया था। तो ये आप लोगों का होना चाहिए। इसके बाद जो एस्पिरेंट्स जो उनको एक लिस्ट आप लोगों की अलग से बनाई गई थी जिसमें विदहेल्ड कैंडिडेट्स को रखा गया था, तो विदहेल्ड वालों की एक लिस्ट आएगी। तो ये दो लिस्ट आनी बाकी हैं। इसके बाद कहीं जाकर आप लोगों को तीसरा पॉइंट आता है waiting list को लेकर। तो waiting list को लेकर अभी देखिए यहाँ पर PMO OFFICE की तरफ से लेटर आ चुका है। अब देखते हैं एसएससी की तरफ से क्या नोटिफिकेशन आता है, क्या जवाब आता है इसके रिगार्डिंग। कोई जवाब आएगा तो आप लोगों को मिल जाएगा डिटेल वीडियो के साथ। ये एक शॉर्ट वीडियो थी आप लोगों को बताने के लिए, जैसा कि ये PMO OFFICE से कंप्लीट लेटर था और इसके अंदर जो भी बातें कही गई थी वो सब मैंने आप लोगों को बता दी हैं। ग्रीवेंस का आप लोगों को दे दिया है, ऑफिशियल लेटर था ये जो PMO OFFICE से आया था। तो इस तरह के अपडेट्स के लिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस के ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों को लगातार मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।